Magnificent MP में मध्य प्रदेश को कई सौगातें मिली हैं। मुकेश अंबानी लॉजिस्टिक के पैंतालीस डिस्ट्रीब्यूशन खोलेंगे। जी हाँ, इंडियन सीमेंट जो इंडिया सीमेंट है वो बारह सौ करोड़ का भी निवेश करेगी। इंडिया सीमेंट मध्य प्रदेश में प्लांट लगाएगी। फाइबर केमिकल क्षेत्र में इजराइल की कंपनी ऐवगोल भी बारह सौ करोड़ का निवेश करेगी। और साथ ही साथ इंदौर को पांच बड़े प्रस्ताव मिले हैं। फार्मा और I T sector में बड़ा निवेश होगा। पीथमपुर सेक्टर में ये निवेश होगा। तो Magnificent MP, और ये कार्यक्रम इसीलिए किया भी था कि मध्य प्रदेश में ज्यादा से ज्यादा निवेश हो, और अब Magnificent MP में मध्य प्रदेश को बड़ी सौगातें मिल रही है। मुकेश अंबानी लॉजिस्टिक के पैंतालीस डिस्ट्रीब्यूशन खोले जाएंगे और वहीं इंडिया सीमेंट बारह सौ करोड़ का निवेश करेगी। आदित्य सिंह हमारे संवाददाता और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। आदित्य, Magnificent MP और कोशिश भी यही थी कि ज्यादा से ज्यादा निवेश प्राप्त हो मध्य प्रदेश को, और इसकी शुरुआत हो चुकी है।
बिल्कुल सायरा, देखिए Magnificent MP को इस बार जो टाइगर है उसका खिताब दिया गया है और इकोनॉमी को टाइगर के माध्यम से प्रस्तुत करने की कोशिश की गई है। दरअसल टाइगर के मामले में मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश देश में नंबर वन है, क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइगर यहाँ पाए जाते हैं। और टाइगर को अगर कहा जाए तो जंगल का राजा के तौर पर उसे जाना जाता है, एक जो होता है वन का राजा होता है। तो इकोनॉमी को कहीं ना कहीं टाइगर की शक्ल देने की कोशिश की है और कमलनाथ का दावा है कि दो साल के बाद ये टाइगर, इकोनॉमी का ये टाइगर जो है, ये मध्य प्रदेश को भी नंबर वन ला के खड़ा कर देगा। और उसी तारतम्य में ये निवेश की बात कही जा रही है, जिसमें दस हज़ार करोड़ का निवेश रिलायंस अपने पैंतालीस डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर से करने की बात कह रहा है। वहीं इंडिया सीमेंट जो है बारह सौ से बारह सौ करोड़ से शुरू करके तीन हज़ार करोड़ तक ले जाने की बात कर रहा है। इसके अलावा जो है झुनझुनवाला ने भी इसमें वादा किया है। उसके अलावा पुरी जो एक बहुत बड़े उद्योगपति है फार्मा सेक्टर के अंदर, वो दावा कर रहे हैं कि बहुत बड़ा जो निवेश है वो करेंगे और इसके लिए तीन हज़ार से छः हज़ार करोड़ तक का निवेश वो करने की बात कर रहे हैं। तो ऐसे कुल मिलाकर एक लाख करोड़ से ऊपर का निवेश जो है वो मध्य प्रदेश में आने की संभावना है, चूंकि मध्य हिस्सा है मध्य प्रदेश का। दूसरा यहाँ पर पॉलिटिकल सिनेरियो जो है वो देखिएगा सारा कि यहाँ पर दो ही पार्टियां हैं, दो ही विचारधारा हैं, कांग्रेस और बी जे पी।
जी हम्म
यहाँ त्रिशंकु विधानसभा की संभावना कम है। तो ये किसी भी व्यापार के लिए बहुत उत्तम अवसर होता है जहां पर दो विचारधाराएं होती हैं, उसे बहुत ज्यादा मशक्कत नहीं करना पड़ती। दूसरा दृष्टांत सायरा, एक वक्त की बात है, बहुत पहले आ, अमर सिंह ने इस तरह की ग्लोबल इन्वेस्टर समिट जो थी वो इटावा में मुलायम सिंह की कॉन्स्टिट्यूएंसी में अरेंज करवाई थी, जहां पर बहुत बड़े पैमाने पर उद्योगपतियों को आमंत्रण दिया गया था।
जी
उद्योगपति पहुंचे भी, लेकिन उन उद्योगपतियों को पूरी तरह से पुलिस और सुरक्षा कर्मियों के घेरे में ले जाया गया। यह दिखाया गया कि उनकी सुरक्षा कितनी मजबूत है। वहां पर जैसा कि रिवाज यू पी में होता है, हर्ष फायर किए गए, बड़े बंदूकों से गोलियां चलाई गई। इसका नतीजा ये हुआ सायरा कि वहां पर जब उद्योगपति लौटे तो उन्होंने अमर सिंह को फोन करके कहा कि इस बार तो हम आपके न्योते पर आ गए थे लेकिन अगली बार नहीं आएंगे।
जी
इसका कहने का मतलब यह है सायरा कि कहीं ना कहीं उनके अंदर डर बैठ गया था।
हाँ,
लेकिन कमलनाथ ने इसके विपरीत यहाँ पर जो परिस्थितियां थी उसको अंजाम दिया।
हम्म,
कमलनाथ ने पूरी तरह से जो उद्योगपति हैं उन्हें यह एहसास दिलाया कि मध्य प्रदेश हर लिहाज से सुरक्षित है, सुरक्षा के लिहाज से भी बेहद सुरक्षित है और तमाम जो संसाधन है वो मध्य प्रदेश में उपलब्ध हैं और देश का हार्ट है, देश का दिल है, तो आपको सभी संसाधन यहाँ मिलेंगे।
ठीक है आदित्य, ठीक है आदित्य।
और इस बात को कमलनाथ बताने में कितना कामयाब हुए हैं ये तो आने वाला वक्त।
और इसीलिए शायद इसीलिए शायद आदित्य ये बड़ी सौगात मध्य प्रदेश को मिली भी है। बहुत शुक्रिया आपका।